आज के वीडियो में हम दो स्टॉक या दो कंपनियों के बारे में चर्चा करेंगे और फाइनेंशियल भी देखेंगे किस प्रकार के रिजल्ट्स रहे उनके, क्वार्टरली इतना महंगा क्यों है और पाँच वर्षों में किस प्रकार के रिटर्न हो सकते हैं, रिटर्न मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, तो एक लंबे समय के लिए वो भी हम चर्चा कर लेंगे। तो जो पहला स्टॉक हम ले रहे हैं उसका नाम है Bikaji. तो पहले हम बिजनेस देख लेते हैं, क्योंकि ये दोनों कंपनियां अगर देखें, जो Bikaji और जो RR Kabel है, तो दोनों कंज्यूमर प्रोडक्ट्स बनाते हैं। जैसे कि Bikaji के प्रोडक्ट्स भी आप एक डायरेक्ट आम इंसान खरीद के खाता है, तो ये एफएमसीजी कंपनी हो गई, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। और इसी तरीके से जो एफएमईजी की है, यानी कि fast moving electronic consumer goods, तो वो हो जाएगी आपका RR Kabel. तो उस पर हम बाद में चर्चा करते हैं, पहले Bikaji के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। तो एक नज़र अगर इनके व्यवसाय पर डालें तो आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे कुछ मिठाइयाँ हैं, कुछ भुजिया हो गई, अनेक प्रकार के गुलाब जामुन हो गए, कुछ नट्स हो गए, और इस तरीके के अलग-अलग प्रकार, खासकर इस फेस्टिवल के लिए आपने इन्होंने देखा काफ़ी डिज़ाइन किया हुआ पैकेट्स, ताकि आप अनेक मौक़ों पे, अनेक ओकेज़न्स पे इनके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर सकें। तो समझ गए कि एक्सपोर्ट भी है अच्छा खासा और डोमेस्टिक में भी काफ़ी अच्छी खासी पकड़ है, डिमांड है। इनके प्रोडक्ट्स हर घर में पाए जाते हैं जनरली, भुजिया वगैरह तो लोग खाते ही हैं चाय के साथ, और त्योहारों वगैरह में मिठाइयों की काफ़ी डिमांड रहती है। तो ये हो गया इनका बिजनेस। अब यहाँ पे हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे क्वार्टर के नतीजे किस प्रकार के रहे। तो ये हम कंसोलिडेटेड देख रहे हैं, स्टैंड अलोन और कंसोलिडेटेड, यानी कि जो भी इनकी सब्सिडरीज जहाँ जहाँ से इनको रेवेन्यू प्राप्त होता है वो सारा कुछ मिला के जो इनका फाइनेंशियल है उस पर हम देख रहे हैं क्वार्टर दर क्वार्टर। तो यहाँ पे देखिए जून और सितंबर के मध्य में देखेंगे सेल्स में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, 482 करोड़ से 609 करोड़ हो गई है। और पिछले वर्ष का क्वार्टर भी देखें अगर तो यहाँ पे 577 करोड़ से बढ़ के हो गई है 609 करोड़ की, यानी कि पिछले वर्ष के क्वार्टर से भी और पिछले क्वार्टर से भी बढ़ोतरी देखी गई है। इसी प्रकार से अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखते हैं तो 14%, पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 11%, पिछले क्वार्टर में था 14%, ठीक है। तो अगर नेट प्रॉफिट देखते हैं या हम अगर ईपीएस देख लें तो बेहतर रहेगा। एक रुपये छाछठ पैसे से क्वार्टर दर क्वार्टर पिछले वर्ष का क्वार्टर, और अभी दो रुपये पैंतालीस पैसे हो गया है, तो यानी कि बढ़ोतरी दिख रही है आपको, और पिछले क्वार्टर से भी बढ़ के आया है ईपीएस। तीन साल के जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें, यानी कि अगर हम देखते हैं 2020, 2021, 2022, 2023, तो अगर देखें 1075 करोड़ का टोटल रेवेन्यू था, जो कि अगर 2023 में देखते हैं तो 1966 करोड़ का हो गया है, और ट्रेलिंग बेस में भी अगर देखें तो 2061 करोड़ का नज़र आ रहा है। तो सेल्स ग्रोथ अगर एफएमसीजी की देखी जाए तो ठीक है, संतोषजनक है, बहुत विशेष नहीं कह सकते आप, क्योंकि बड़ी कंपनी है। और जो प्रॉफिट ग्रोथ भी देखते हैं तो अच्छी नज़र आ रही है, तीन वर्षों कंपाउंडेड यहाँ पे 31% निकल के आ रही है और लास्ट ईयर की 86% निकल के आ रही है।
स्टॉक प्राइस ये newly लिस्टेड है, इसलिए यहाँ पे अभी नहीं कुछ दिखाई दे रहा। हम अब आगे देख लें किस प्रकार का रिटर्न बना के दिए हैं जब से भी लिस्ट हुई है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप देखेंगे तीन वर्षों की चौदह परसेंट निकल के आ रही है, तो ये थोड़ा और भी बेहतरीन होना चाहिए फ्यूचर में, जिस प्रकार से इनका कामकाज, जिस प्रकार से लिस्ट करा के फंड रेस किया है और भी जो एक्सपेंशन वगैरह है जो भी जैसा करें अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। प्रमोटर्स की जो स्थिति है यहाँ पे आप देखेंगे 75.21% की होल्डिंग है और जो एफ I I's हैं इसमें अगर क्वार्टर दर क्वार्टर देखते हैं तो बढ़े हैं। पिछले आप कई क्वार्टर से देखेंगे तो आप खासकर जून के क्वार्टर से बढ़े हुए हैं सितंबर के मध्य में, क्योंकि फेस्टिवल का सीज़न है और इनको लगा होगा कि नहीं अभी इसमें काफ़ी अच्छी कमाई होगी और ख़ासकर दिसंबर के जो रिजल्ट्स आने वाले होंगे तो उसमें मुझे लगता है काफ़ी अच्छी यहाँ पे बढ़त देखने को क्वार्टर दर क्वार्टर मिलेगी। तो एफ I S बढ़े हुए हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस भी देखिए यहाँ पे बढ़े हुए हैं बड़े निवेशक, और जो यहाँ पे पब्लिक है वो घट गई, हालांकि पब्लिक यहाँ से निकल जा चुकी है लगातार कुछ क्वार्टर से आप देखेंगे। स्टॉक प्राइस आज जो चल रहा है 530 का है, ठीक है। इसकी जो लिस्टिंग हुई थी 16 नवंबर 2022 को, यानी कि एक वर्ष पूर्ण कर चुका है। 13,000 करोड़ की मार्केट कैप है, एक मिड कैप की कह सकते हैं। 75 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे आज ट्रेड हो रहा है। प्राइस टू बुक वैल्यू है 12.67। वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो काफ़ी महंगी नज़र आ रही है, जबकि आप इंडस्ट्री का पी देखेंगे तो वो करीब 37 टू 40 के आसपास निकल के आ रहा है, उससे काफ़ी ज़्यादा है। तो कुछ कंपनियां एफएमसीजी की समय दर समय काफ़ी महंगी हो जाती हैं, प्राइस टू अर्निंग रेशियो का जो रेशियो होता है काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और इस प्राइस पे भी लोग ख़रीदने को तैयार हैं, निवेशक बने हुए हैं, F I Is, domestic institution जैसा कि आपने देखा तो इसके साथ खड़े हुए हैं। उनको लग रहा होगा कि आने वाले कुछ क्वार्टर्स में इस कंपनी की काफ़ी अच्छी खासी कमाई हो सकती है। हाईलो देखते हैं तो अपने हाई के पास अभी ट्रेड हो रहा है 535 का और 530 के आसपास चल रहा है। एक साल में रिटर्न बढ़िया यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, 67% है। छः महीने में जिन्होंने पहले निवेश किया है तो 42% यानी छः महीने में काफ़ी तेज़ी से भागा है, तो अच्छे रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आगे हम चर्चा करेंगे दोनों Stocks पे कि अंत में कि हमें करना क्या चाहिए। यहाँ पे डिविडेंड यील्ड जो निकल के आ रहा है 0.14%, जैसे कि सभी जो एफएमसीजी कंपनियां होती हैं कुछ न कुछ एक डिविडेंड के रूप में भेजती हैं आपके खाते में अगर आप निवेशक हैं तो उस, उसी तरीके से ये भी दे रही है। अब जो दूसरी कंपनी है उसका नाम है R R Kabel. R R Kabel अभी रिसेंटली लिस्ट हुई थी सितंबर में। ये कंपनी का भी अगर देखते हैं व्यवसाय ऐसा है कि जैसे कि आपका हैवेल्स हो गया, पॉलीकैब इंडिया हो गया, फिनोलेक्स केबल्स हो गए, या ऐसी कई सारी कंपनियां हैं जो सिमिलर प्रोडक्ट्स बनाती हैं, अच्छा खासा मार्केट शेयर इन सबके पास है। तो इनके प्रोडक्ट्स में आप एक नज़र डालते हैं जैसे कि जो इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट्स हो गए, फ़ैन हो गया, यहाँ पे लाइटिंग्स हो गई, वायर्स एंड केबल्स हो गया, चाहे इंडस्ट्रियल हो चाहे घरेलू हो, कमर्शियल लाइटिंग्स हो गई, वायर्स एंड केबल्स, फैंस, और आर आर अप्लायंसेज में बहुत सारे ऐसे कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हो जाते हैं जैसे कि गीज़र हो गया, वाटर हीटर हो गया या फिर और भी कूलर वगैरह, ये सारे प्रोडक्ट्स इंक्लूडेड हैं, ठीक है। इसका जो स्टॉक प्राइस है सोलह सौ पाँच रुपये का अभी ट्रेड हो रहा है। जब हमने वीडियो बनाया था, जब ये लिस्ट हुई थी कंपनी, तब करीब साढ़े ग्यारह सौ के आसपास ट्रेड हो रहा था। इसका जो लो था ग्यारह सौ छत्तीस का और 20 सितंबर 2023 को, यानी कि बहुत दिन अभी नहीं हुए, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, अभी दो महीने भी पूरे नहीं हुए, लेकिन जब से लिस्ट हुई है करीब 35 परसेंट के रिटर्न आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। हाई जो बना चुका है 1635 का और हाई के पास अभी ट्रेड हो रहा है। अगर देखें वैल्यूएशन वाइज देखें, जैसे पॉलीकैब इंडिया का है तो करीब 47 की पी पे ट्रेड हो रही है, या फिनोलेक्स केबल का देखेंगे तो करीब 17-18 पे ट्रेड हो रही है, या फिर अगर आप और भी हैवेल्स वगैरह देखेंगे तो कहीं ना कहीं उन सबसे ज़्यादा प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ये अभी ट्रेड हो रही है, चाहे प्राइस टू बुक वैल्यू हो, जबकि ये इंडस्ट्री का निकल के जो आ रहा है करीब 27 के आसपास निकल के आ रहा है, तो बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड है ये भी स्टॉक। और Bikaji भी अगर देखा जाए अपने सेक्टर में न्यूली लिस्टेड कंपनी में भी दोनों ओवर वैल्यूड चल रही हैं। डिविडेंड ये भी पे करता है, डिलीवरी बहुत ही मामूली सी दिखाई दे रही है, अट्ठारह हज़ार करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है। इसमें क्या होता है कि अभी इसको तीन महीने भी आ, लिस्ट हुए नहीं हैं। दरअसल जब हम कोई स्टॉक पे हम चर्चा करते हैं तो चारों तरफ से देखते हैं कि आखिरकार जो अभी बड़े निवेशक एंकर इन्वेस्टर्स हैं या जो बड़ी-बड़ी पार्टियां हैं वो निकली कि नहीं निकली, वो किस चीज़ की प्रतीक्षा कर रही हैं, क्या वो लंबे समय के लिए इसमें बने रहना चाहती हैं, वो धीरे-धीरे जो है स्टॉक एक तरफ ख़रीदते भी जाते हैं, एक तरफ जो है जब ये माहौल बन जाए कि बहुत सारा इन्वेस्टर्स आ गया है तो धीरे-धीरे उनको अपने Stocks दे के निकल भी सकते हैं। देखिए कई कारण होते हैं, बहुत तरीके से ऑर्डर्स जो लगते हैं, आप उनमें आप एक्टिविटी देखेंगे रेगुलर, अगर आप एक्टिविटी किसी भी स्टॉक में नज़र रखेंगे तो आपको प्रॉपर पता चल जाता है कि किस स्टॉक में ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो रही है, किसे किसमें मैनिपुलेशन हो रहा है, तो ये सब ध्यान देने वाली बात होती है। तो हम जब कोई स्टॉक पे चर्चा करते हैं तो इस चीज़ पे ज़रूर नज़र रखें कि आखिरकार ओवर वैल्यूड स्टॉक है, न्यूली लिस्टेड स्टॉक है, ऑलरेडी ओवर वैल्यूएशन पे ये आया था, लिस्ट हुआ था, जो आईपीओ लेके आए थे, परंतु चूंकि इनके प्रोडक्ट्स ऐसे हैं, ऐसे कंज्यूमर कंपनी है, ऐसा व्यवसाय है कि हो सकता है कि ऐसा मैनिपुलेशन ना भी हो रहा हो तो भी धीरे-धीरे स्टॉक जो है भागता जा रहा है। एक समय पे बुल रन पे ऐसी स्थिति हुआ करती थी कि कोई भी स्टॉक लिस्ट होता था तो वो तेज़ से भागता था, वो हंड्रेड की पी के पार चला जाता था। जो इंटरनेट की कंपनियां खास कर रही हैं, चाहे आपका I R C T C रहा हो, एफ एल इंडिया रहा हो, रूट मोबाइल रहा हो, सी डी एस एल रहा हो, सी डी एस एल तो खैर अभी भाग रहा है, इतने बढ़िया रिजल्ट आए तो लगातार भागता ही जा रहा है। तो वो कंपनियां सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे क्रॉस हो जाती थी, ओवर वैल्यूड हो जाती थी। तो ये भी देखिए हंड्रेड की पी के आसपास ट्रेड हो रहा है, जबकि पॉलीकैब इंडिया वो भी छोटी मार्केट कैप की हुआ करती थी, अभी बहुत बड़ी बन चुकी है कंपनी, तो वो भी कहीं ना कहीं इससे बहुत ही सस्ती है आधे दाम पे।
तो कई कारण हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत सतर्कता बरतते हैं जब हम किसी भी स्टॉक का चुनाव करते हैं। तो अगर हमारी बहुत तीव्र इच्छा भी हो रही है कि हम कोई स्टॉक हमें पसंद है लेकिन बहुत ही वैल्यूएशन वाइज महंगा है, तो उसमें यही आप कर सकते हैं कि थोड़े-थोड़े करके ही लें, क्योंकि अगर बहुत एक तरफा गिरावट भी अगर किसी स्टॉक में आती है, क्योंकि बाज़ार भयानक किसी दिन गिरा तो ऐसे स्टॉक काफ़ी ज़्यादा गिर जाते हैं, तो उस समय नुकसान के भी चांसेस होते हैं। तो जो एक साथ पैसा डालता है तो उनको हमेशा जो है एक बड़ी गिरावट में नुकसान हो जाता है, तो उनके हाथ से पछतावा आता है, या फिर पछताए तो बने रहें वहाँ पे, एवरेज कर सकते हैं अगर आपको लगता है बढ़िया कंज्यूमर कंपनी है। तो इस तरीके की कंपनियाँ देखिए, अगर फंडामेंटल्स देखा जाए तो दोनों कंपनियाँ बेहतरीन हैं, तो इसमें किसी प्रकार का शक नहीं। लेकिन सबसे पहले हमें नज़र रखना चाहिए कि डाउनसाइड हम क्या देख रहे हैं, तो ये इसलिए हम चर्चा कर रहे हैं। तो आइए अब देख लेते हैं क्वार्टर के कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स किस प्रकार के रहे, आ चुके हैं। जून और सितंबर के मध्य में देखेंगे पंद्रह सौ सत्तानवे करोड़ से सोलह सौ दस करोड़ की हो गई है, और अगर देखें सितंबर 2022 में तेरह सौ सड़सठ करोड़ की थी, तो उससे काफ़ी अच्छे खासे बढ़ के नज़र आ रहे हैं। इस प्रकार से अगर ओपीएम देखते हैं, देखिए काफ़ी कम है अन्य कंपनियों के मुकाबले, तो यहाँ पे खर्चे काफ़ी ज़्यादा इनके यहाँ पे हो चुके हैं। चौदह सौ नब्बे करोड़ के आसपास है खर्चा सोलह सौ दस करोड़ में, और इस प्रकार से जो कामकाजी मुनाफा रहा वो रहा निकल के आया करीब एक सौ इक्कीस करोड़ का। और इस तरीके से जो टोटल नेट प्रॉफिट निकल के आया तो मात्र चौहत्तर करोड़ का निकल के आया, जबकि सोलह सौ दस करोड़ का टोटल टर्नओवर हुआ, उसमें चौहत्तर करोड़ मात्र मुनाफा बच पाया। तो इस प्रकार से जो ईपीएस रहा क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए विशेष नहीं रहा क्योंकि खर्चे काफ़ी रहे, सात रुपये सतहत्तर पैसे से कम होकर छः रुपये सत्तावन पैसे हो गया है। तो इस तरीके से साल दर साल अगर हम देखते हैं 2020, 2021 और 2023 में देखें तो सेल्स ग्रोथ तो यहाँ पे संतोषजनक लग रही है, तीन वर्षों कंपाउंडेड 31% और जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो 16% निकल के आ रही है। तो यही है कि जो सेल्स ग्रोथ तो बढ़िया, लेकिन प्रॉफिट उस हिसाब से बहुत ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन फिर भी अभी चूँकि कंपनी कैसा है कि एक्सपैंड कर रही है, लगी हुई है, इतने बड़े ऑलरेडी प्लेयर्स हैं तो उनके बीच में एग्जिस्ट कर रही है, प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर का काम जो चल रहा है भारतवर्ष में या देश दुनिया में जहाँ जहाँ भी इनके प्रोडक्ट्स जाते हैं तो वहाँ पे किस प्रकार की मांग होगी उसके बाद ही इन कंपनियों में जान आ जाएगी। तो वायर्स एंड केबल्स या कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की डिमांड तो अभी फ़िलहाल अभी बनी हुई है और कब तक बनी रहेगी, और ख़ासकर त्योहारों में जो डिज़ाइनिंग लाइट्स होती हैं उन पर भी काफ़ी अच्छी खासी इनकी जो है बिक्री हो सकती है। तो दिसंबर का क्वार्टर ऐसा माना जा रहा है कि अच्छा होना चाहिए। रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो 15% एक निकल के आ रही है तीन वर्षों की, लास्ट ईयर के 15%। प्रमोटर्स के पास 62.76% की होल्डिंग है, एफ I S 4.99% है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस 8.66% है, पब्लिक बहुत अच्छी खासी इसमें भरी पड़ी है। तो हो सकता है कुछ यहाँ पे बदलाव हो, कुछ नए एफ I S भी आए वो दिसंबर क्वार्टर में मालूम पड़ जाएंगे।
डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन किस प्रकार के रहे वो भी देखने वाली बात है, क्योंकि अब जो है स्टॉक भागता जा रहा लगातार 33% के आसपास का रिटर्न दिखा चुका है जब से हमने लास्ट वीडियो लिस्टिंग के बाद बनाया था। और हमने एक वीडियो बनाया था दिवाली के उपलक्ष्य में, तो उसमें इन दोनों Stocks को हमने शामिल किया था। नो डाउट लोगों को रिटर्न भी मिला और प्लस काफ़ी छोटी प्राइस के, तो अभी तो बड़े प्राइस का हो गया ओवर वैल्यूड। तो अब देखा जाएगा कब तक कितने वैल्यूएशन पे ट्रेड करता नज़र आ सकता है। ओवरऑल कहानी यहाँ पे संपन्न नहीं होती है। अब आ जाते हैं सबसे पहले आपके मन मस्तिष्क में होगा कि मान लीजिए कि मिनिमम अगर हम देखें जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स बनाती हैं ऐसी कंपनियों की हम पाँच वर्ष के लिए लेते जाएं लेते जाएं थोड़े थोड़े करके, तो हमें किस प्रकार के रिटर्न मिल सकते हैं। मुझे लगता है प्रॉपर्टी से बेहतर रिटर्न आपको मिलेंगे, गोल्ड से बेहतर रिटर्न आपको मिलेंगे, म्यूचुअल फंड से बेहतर रिटर्न आपको मिलेंगे इन दोनों Stocks में, फिक्स्ड डिपॉजिट से भी अच्छे रिटर्न आपको मिलेंगे। पाँच वर्ष का यदि लक्ष्य है आपका, लक्ष्य पाँच वर्ष, कहने का तात्पर्य है कि बहुत बड़े मल्टी बैगर तो नहीं, लेकिन अगर आपको 300% प्रत्येक स्टॉक से आपको मिल जाता है पाँच वर्ष में, तो इसको आप मल्टी बैगर कह सकते हैं। और मुझे लगता है जिस प्रकार से अभी मार्केट कैप है, एक मिड कैप की कंपनीज़ हैं, तो जिस प्रकार से पॉलीकैब की परफॉर्मेंस रही या जो एफ एम सी जी की Bikaji है, अगर ये भी इसी तरीके से ग्रोथ करती रहे तो हमें लगता है कि रिटर्न भी बढ़िया बनने चाहिए, बाज़ार वैल्यू देगा। अभी तो रैली आनी बाकी है। तो अब एक चीज़ का और आपको विशेष ख्याल रखना है, ये सितंबर रहा, दिसंबर, मार्च, उसके पश्चात जून, लेकिन मई में क्या है, इलेक्शंस है यहाँ पे, है ना, जनरल इलेक्शंस। तो ये जनरल इलेक्शंस निपटने के बाद भारत की पिक्चर पूरी तरीके से क्लियर होगी, कौन सी गवर्नमेंट आई है, इंफ्रा पे क्या ध्यान दे रही है, Stock Market से रिलेटेड कौन से ऐसे सेंटिमेंट्स हैं उनको कहीं टच तो नहीं कर रही है। उसके बाद यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल सकता है। साथ ही जो विदेशों में जो ब्याज दरों को लेके सेंट्रल बैंक्स हैं उनकी क्या स्थिति होती है वो भी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। तो उसके बाद एक रैली का आना एक अपेक्षित है और उस रैली मुझे लगता है ये दोनों Stocks कहीं कैसे भी करके चाहे किस वैल्यूएशन पे हो, जब पैसा लीजिए कि ये बाल्टी जो है आपकी यहाँ तक भरी हुई है, लेकिन जब विदेशी पैसा इसमें पड़ेगा, ऐसे पाइप लगा देंगे वो सीधे, तो ओवरफ्लो हो जाएगा। तो जो आपका पैसा है ना ये सीधे आपके DEMAT ACCOUNT में बनना शुरू हो जाएगा। तो पैसे का ओवरफ्लो अभी आपको विदेशी निवेशकों से आना बाकी है। वो कब आएगा, हमें हम उम्मीद कर रहे हैं कि जून के क्वार्टर के पहले ये जो इलेक्शंस हो जाते हैं मई जून, इन सब में पिक्चर क्लियर हो जानी चाहिए। तब तक इनके फाइनेंशियल्स भी थोड़े ठीक हो जाने चाहिए, जिनके फंडामेंटल्स अच्छे हैं, जो कंज्यूमर कंपनियां हैं, तो आपको बेहतरीन रिटर्न मिल सकते हैं। ठीक है, फिर भी कोई भी आप डिसीजन लें, किसी कंपनी को आप ख़रीद रहे हैं तो ज़रूर अपने जो है financial Adviser से आप परामर्श लें। Thank you for watching this video friends. कोई विचार हो या सुझाव हो या कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट्स में उसको कहना ना भूलें।